सावनेर थाना अंतर्गत कन्हैया डोल स्थित रिलायंस वेयर हाउस के करीब लापता वृद्ध महिला का क्षतिग्रस्त शव मिला। प्राप्त जानकारी के अनुसार छिहत्तर वर्षीय वृद्धा शांताबाई शालिकराम रेवस्कर निवासी पिपला खिनखेड़ा 27 जनवरी 2023 की मध्य रात्रि से लापता थी, जिसकी गुमशुदा होने की शिकायत सावनेर थाने में दर्ज कर खोजबीन जारी थी। मानसिक रूप से कमजोर वृद्ध शांताबाई की खोजबीन में सावनेर पुलिस के साथ साथ उसके परिजन भाव जुटे हुए थे, लेकिन वृद्धा की कोई भी खोज खबर नहीं लग रही थी। वहीं 5 फरवरी की दोपहर करीब साढ़े बारह बजे के दरमियान सावनेर पुलिस को किसी ने फोन पर सूचना दी कि कन्हैया डोल स्थित रिलायंस वेयर हाउस के करीब वृद्धा का क्षतिग्रस्त शव होने की जानकारी है। जानकारी प्राप्त होते ही उक्त खबर सावनेर पुलिस को देकर सावनेर थानेदार मारुति मुरुड के मार्गदर्शन में सिपाही रविंद्र भलावी, हितज्योति फाउंडेशन के संस्थापक हितेश बंसोड़ तथा नरेंद्र समुद्रकर, बंटी महाले आदि ने घटनास्थल पहुंचकर घटनास्थल कर पंचनामा कर शव विच्छेदन हेतु ग्रामीण आरोग्य प्रशिक्षण केंद्र सावनेर रवाना कर आगे की जांच शुरू की। घटनास्थल पर वृद्धा का क्षतिग्रस्त शव देख उसकी मौत भूख तथा प्यास से होने के कायस लगाए जा रहे हैं तथा शव के अंगों के आवारा पशुओं द्वारा खाए जाने का अंदेशा व्यक्त किया जा रहा है। शव विच्छेदन के बाद ही वृद्धा की मौत का सही कारण पता चल सकता है। INBCN News के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेली की रिपोर्ट।